वह धनराशि ज्ञात कीजिए जो चार परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्ष में तेरह सौ बावन रुपये हो जाती है। ठीक है, अगेन वही देखो एक रेशियो मेथड यहाँ पर उस, उसको इस तरीके से यहाँ पर करने की कोशिश करेंगे, ध्यान से समझना बहुत अच्छे से। फोर परसेंट की रेट ऑफ interest given है, फोर परसेंट का मतलब होगा कितना, वन बाई ट्वेंटी फाइव। ठीक है, one by twenty five, that means आपका ये आपका क्या हो गया, ये प्रिंसिपल हो गया और ये आपका इंटरेस्ट हो गया यहाँ पर। तो देखो अगर प्रिंसिपल इतना है तो यहाँ पर हम क्या करें, जो आपका ये प्रिंसिपल यहाँ पर आ रहा है ट्वेंटी फाइव, अब देखो यहाँ पर एक्चुअली दो साल और चार परसेंट के लिए और वैल्यू इतनी ज़्यादा है तो कहीं ना कहीं जो प्रिंसिपल है इसका स्क्वायर कर लो या कभी क्यूब करने की नौबत आए तो क्यूब कर लीजिएगा। तो ट्वेंटी फाइव का हम स्क्वायर करेंगे, हम यहाँ पर ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर आएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, ये हम प्रिंसिपल मान लेते हैं। दैट मीन्स अभी आप ट्वेंटी फाइव का फोर परसेंट निकालने जाते तो अभी आपका यहाँ पर एक रुपये आता, बट थोड़ा सा और करेंगे तो अच्छे से आपको यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आनी है। इतनी बात क्लियर। तो यहाँ पर वही स्लैब वाला तरीका हम यहाँ पर करेंगे। देखो आपका प्रिंसिपल आपको यहाँ पर पता है, ठीक है, आपको रेट यहाँ पर पता है कितना, फोर परसेंट है। तो अब यहाँ पर दो साल के लिए उसने पूछा था, दो साल के लिए हम निकाल देंगे। तो दो साल में यहाँ पर हम इसको फाइंड करेंगे। पहले साल की अगर हम बात करेंगे, फर्स्ट ईयर सिक्स ट्वेंटी फाइव का फोर परसेंट, फोर परसेंट का मतलब वन बाई ट्वेंटी फाइव करेंगे, पच्चीस आएगा। सेकेंड ईयर के लिए हम बात करेंगे तो अगेन आपको ये पच्चीस तो मिलेगा ही, छः सौ पच्चीस का चार परसेंट, और इस ट्वेंटी फाइव का भी फोर परसेंट, ट्वेंटी फाइव का फोर परसेंट, फोर परसेंट का मतलब वन बाई ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का वन बाई ट्वेंटी फाइव करेंगे तो आएगा कितना, एक रुपये, यानी पच्चीस का चार परसेंट कितना होगा, एक रुपये होगा। अब दो साल बाद आप देखो आपको टोटल कितना अमाउंट मिला, टोटल अमाउंट मिला है कितना, फिफ्टी वन, इतना इंटरेस्ट आपको यहाँ पर मिला है। इतनी बात क्लियर है, इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब यहाँ तक अगर बात आपको अच्छे से क्लियर है तो आगे अब ध्यान से समझो। टोटल देखो अगर हम आ, उसकी बात करें, यहाँ पर जो गिवन है ये आपको क्या गिवन है, ये आपको गिवन है अमाउंट। अमाउंट का मतलब आपका इसमें प्रिंसिपल भी है प्लस सीआई भी है, ठीक है। और यहाँ पर हमने प्रिंसिपल कितना लिया, सिक्स ट्वेंटी फाइव, उसका सीआई कितना आया, फिफ्टी वन। तो यहाँ पर हम अमाउंट एक ही अगर हम बात करें, मेरे अकॉर्डिंग six twenty five plus fifty one, तो मेरे अकॉर्डिंग अमाउंट कितना हुआ, सिक्स सेवेंटी सिक्स हुआ। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर सिक्स सेवेंटी सिक्स हो जाएगा, बट क्वेश्चन में कितना है, क्वेश्चन में तो वन थ्री फाइव टू है। तो अगर हम देखें six seventy six is equal to one three five two है। अगर इसको आप चेक करो तो कहीं ना कहीं आपको ये डबल दिख रहा होगा, इसका ये कितना है, डबल है, इंटू टू कराएंगे तो ये मिलेगा। तो पूछा इसने क्या है, प्रिंसिपल पूछा है, ठीक है, सम पूछा है, सम क्या होना चाहिए। तो प्रिंसिपल हमने कितना लेट किया था, सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिक्स ट्वेंटी फाइव ये बराबर कितने का हो जाएगा, इसका भी हम यहाँ पर करेंगे डबल, ठीक है, इसको भी अगर हम डबल करेंगे तो आंसर आपका आएगा ट्वेल्व फिफ्टी। आई होप इतनी बात यहाँ पर अच्छे से क्लियर है। तो आपका जो आंसर बनेगा twelve fifty means option number यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर इसी, इसी को आप फॉर्मूले से करने चाहोगे तो भी आंसर आ जाएगा, ठीक है। और इसमें अगर हम स्लैब से तो हमने कर ही लिया, अगर इसी को हम उससे करें रेशियो मेथड से, तो देखो रेशियो मेथड से अगर हम करने जाएंगे तो फोर परसेंट है, फोर परसेंट का मतलब यहाँ पर अभी अभी ये निकाला था four percent one by twenty five, मतलब आपका प्रिंसिपल और एक तरफ होगा अमाउंट, प्रिंसिपल है ट्वेंटी फाइव, अमाउंट हो जाएगा कितना, ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर हम यहाँ पर करेंगे, ये तो आपका फर्स्ट ईयर के लिए हो गया, सेकेंड ईयर के लिए अगेन आपका प्रिंसिपल ट्वेंटी फाइव रहेगा और अमाउंट ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। अब दो साल के लिए है, या तो हम डायरेक्ट यहाँ पर स्क्वायर कर देते हैं जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था, क्योंकि दो साल के लिए स्क्वायर, तीन साल के लिए तो क्यूब। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, सिक्स ट्वेंटी फाइव आ जाएगा और ये आ जाएगा सिक्स सेवेंटी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो अमाउंट आपका बन रहा है ये, अगर यहाँ पर आप इसको चेक करोगे तो आपका अमाउंट है सिक्स सेवेंटी सिक्स, क्वेश्चन का है इतना, तो क्वेश्चन वाला कहीं ना कहीं डबल है, बोलो, तो यहाँ पर इसका भी डबल हो जाएगा। अगेन देखोगे आंसर आपको आ जाएगा। तो चाहो तो ये तरीका देख लो, चाहिए ये वाला बहुत आसान तरीका है रेशियो वाला। तो जब आप इसको कर रहे होते हो, अगर इनकी प्रैक्टिस कर लोगे ना, तो जो चीज़ें अभी हम बता रहे हैं, लिख रहे हैं, वो लिखनी भी नहीं पड़ेंगी और भी जल्दी आप इसको करते हुए चले जाओगे। क्लियर है बात अच्छे से?